दूस्तो आज की वीडियो में हम आपको एक एक टेवल फैंग का वाइनिंग डा बताने वाले है दूस्तो ये डा आटा आपकー नोट कर लिजेगा क्योंकि पांत साल से दूस्तो यह डाटा यूँज कर रहे यह कंपनी वाली भी डाटा यूज करते हैं कोई भी दिकत नहीं आता है बहुत अच्छा इसका प्रोफेंस आता है तो आज के वीडियो में हम इसका वाइनिंग डेटा आपको बताते हैं अगर दोस्तों आप लोग चैनल पर पहली बाट विजिट किए विजिट किये आप लोग चैनल सब्सक्राइब करके बेल घंटर न नाम से onto यह टेवल से आता है दो टिन परकार करना प्लास्टिक बड़ी में भी इसका टेवला और लोहा बड़ी में हमको basic information हमको पता होना चाहिए चलिए धस्तो शबसे पहले इस motor का जो इस टेटर है ये दोस्तो आप देख पा रहे है कि हमारा कुछ इस प्रकार से किसी आता है जबसे पहले इसका हम आपको basic information आपको हम बताएंगे इसके बाद इसको winding टटा बताएंगे था चलिए तो सबसे पहले आप इसको basic information हम आपको पता तो दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले यह चीज जान ले कि दोस्तों इस stator का stamping होता है दोस्तों जो stator का मोटाई होता है उसको यह stamping बोलते है दोस्तों यहाँ पर 15 mm मोटर का स्टेमपिग दोस्तों हड़ एक मोटर का स्टेटर के डिया लग होता है और उसका वैंडिंग डाटा भी अलग-लग होता है और दोस्तों है इसका इनर डया का बात क KYT या उसका इनर डया आसरए सेंटीमिट्र है और इस्का आठ असे यहां तक के दूर Però का ऑउट्र आया बोलते है 100 कोट में और और ते और लाया है और दो सआ रहे हो गया इसका कुछ शिक इन्फर्मेशन अब इसका आपको बताते हैं को इस यानि की 3.5 310 यानि इसमें स्लिट्व इसका 15 mm id id 14 cm odds 8 cm और दो sorry और तो यहाँःब स्टैबलुजी का बात करें तर दोस्तो इसको 34 मअब्र वार्स इसको वायंडिंग करेंगे अर्व binding का यारी रनिंग क्वाइल का गुलाई में डिस्टेंस रखना है 26 इंची इसका रनिंग क्वाइल का गुलाई में डिस्टेंस रखना है दो क्वाइल बनेगा हमारा रनिंग क्वाइल का यहाँ पर रनिंग क्वाइल का गुलाई में डिस्टेंस रखना है रनिंग क्वाइल से ए एक से आठ एक राउंड एक से दस एक राउंड एक से बारा एक राउंड तो दोस्तों आप चाहे तो यहां पर इसका स्कीन सोट ले सकते हैं और इसका स्कीन सोट ले करके आप रख सकते हैं आपको आने वाली कोई और इस प्रकार के मोटर आएंगे तो वैंडिंग करने में आपको आसानी होगी तो चलिए दोस्तों इसका स्कीन सोट आप ले करके रख लिजेगा तो इस डाइडी को दोस्तों हम हम आप साइड में रख रहते हैं अब दोस्तों यहां पर क्या करेंगे कि इसका हम वाइंडिंग करेंगे दोस्तों वाइंडिंग करने से पहले अगर आपको इसका क्वाइल का साइज निकालना चाहते है तो आप इसका क्वाइल का साइज भी निकालेंगे तो आपका 26 इंची बूलाई में पुड़ेगा किस्वाइल का साइज, हम किस प्रकार से निकल राइज आपको हम बता देत हैं, इसका कॉयल का साइज दोस्तों हम कुन निकलने के लिए सबसे पहले हम विचा राउंड वहाईल पीछ पर वाइल हो गया एक से बारे वाइल पीच नानी कि बीज में 6 खाली छोड़ के जो उपर तीन रट नहीं साइड मिलाएगा दीज में को हमको दुस्तों हमको टाल करें को क्वाहिल का साइड निकालना पड़ता है तो दोस्तों इसका यहां पर हम वाइंडिंड डेक्ट आपक कि एपी टेबल फेन का वाइंडिंग किस प्रकार से किया जाता है चलिए दोस्तों आप वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जागा वहाँ से देख लिएगा अगर दोस्तों यह वीडियो आप लोगो को अच्छा लगा होते हैं चैनल पर पहली पार विजिट